हेलो दोस्तो आज के इस इंफर्मेशनल वीडियो में हम पोस्ट आफिस यानि के डाक घर से रिलेटेड जी पी ओ, हो, एसो, बी ओ वगेरा के फुल फॉर्म्स और उसका मतलब समझेंगे आपने कई बार रिलवे के टिकेट अगर बुक किये हैं तो देखा होगा, जब आप लोकल पोस्ट आफिस सिलेक्ट करते हैं, अड्रेस पूट करने के टाइम पर, वहाँ पे पोस्ट आफिस के नाम के आगे, एसो लगा होता है, तो क्या आप जानते हैं कि एसो का मतलब क्या ह होता है आयो जानते हैं आज के इस information वीडियो में इन ही सब के बारे में तो आयो शुरू करते हैं आज के इन information वीडियो हमें दोस्तों जब हम बात करते हैं post office यानि के dark घरों की तो आपको बता दें कि dark घर basically जो है वह तीन तरह के होते हैं सबसे पहला जो है वो HO कहलाता है यानि के Head Post Office जिसे हम हिंदी में परधान डाक घर कहेंगे दूसरा होता है SO यानि के Sub Post Office जिसे हम हिंदी में उप डाक घर कहेंगे और तीसरा होता है BO यानि के Branch Post Office जिसे हम शाखा डाक घर कहेंगे तो आईए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं Head Post Office यानि के परधान डाक घर या HO के बारे में जो Head Post Office होते हैं वो Controlling Authority होते हैं उस एरिया के जितने भी सब Post Offices हैं यानि के उप डाक घर हैं सबका जो Controlling होता है वो HO से होता है और एक Head Post Office के अंतरगत लगभग पचास जो उप डाक घर हैं एसोज हैं उस एरिया में डिफरेंट डिफरेंट पीन कोड़ के वो आ सकते हैं और सारे जो Post Master होंगे उप डाक घरों के वो सारे रिपोर्ट करते हैं Head Post Master को जो उन्हें कंट्रोल करते हैं और दोस्तों आब हम जानते हैं सब Post Office यानि के उप डाक घर के बारे में जिसे हम Short में एसो कहते हैं तो जिनरली जो उप डाक घर होते हैं यहीं पे उस पर्टिकुलर जो पीन कोड का एरिया है वहीं से शौटिंग और डेलिवरी का सारा काम होता है और जो Postman होते हैं वो यहीं पे रिपोर्ट करते हैं और उनके जिम्मे होता है उस उस पर्टिकुलर एरिया में चाहे स्पीड पोस्ट हों या पार्सल्स हों जो कोई भी Postal related documents हों उनको जो डेलिवर करना है यह सारा जिम्मा वहां के Postman पे होता है और अब हम बात करते हैं ब्रांच Post Office यानि के शाखा डाक घर जिसे हम बीयो कहेंगे के बारे में ब्रांच Post Office किसी एक SO के अंतरगत आते हैं और आपको बता दें कि किसी एक SO यानि के सब Post Office के अंतरगत कई ब्रांच Post Offices हो सकते हैं जो छोटे छोटे गाओं में हो सकते हैं वहां से इनका काम होता है कि उन एरियाज से जो रिमोट एरियाज हैं वहां से पोस्टल रिलेटेट सारे जो डॉकुमेंट्स हैं उनको कलेक्ट करके SO तक timely पहुचाना होता है उन्हें और फिर SO में shorting के बाद वो आगे के reconciliation के लिए आगे के process के लिए HO में भेज दिया जाता है तो दोस्तों अब हम जानते हैं कुछ और post office से related abbreviations के बारे में जैसे GPO यानि के general post office जो की सामानने था बड़े बड़े शहरों में होते हैं जो main dark घर कहलाते हैं कुछ और abbreviations like TMO यानि के transit mail office RMO यानि के railway mail office NSH यानि के national storage hub So friends आज के इस informational वीडियो में इतना ही I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर अच्छा लगा तो like करें शेर करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल पे नए हैं तो subscribe जरूर कर लें Thanks for watching